Hi everyone exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। उस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Allahabad University में जो आपके एग्ज़ाम कंडक्ट कराए गए थे, उसके संबंध में एक नोटिस जारी करी गई है, जिसमें आपके ग्रुप सी के कुछ रिजल्ट जारी किए गए हैं। आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि तीन मार्च की डेट में आपकी नोटिस जारी हुई है नॉन टीचिंग पोस्ट को लेकर। आइए देखते हैं कि किनके रिजल्ट जारी किए। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि technical assistant, senior technical assistant और जो है बोटमैन और ग्राउंडमैन और वाटरमैन, इन सभी लोगों के रिज़ल्ट आउट हो चुके हैं। आपकी पीडीएफ भी दी गई है, आप मेन ऑफिशियल साइट पर चेक कर सकते हैं। यदि आपको नहीं मिलता है तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर पूरी नोटिस को देख सकते हैं। मैंने वहां पर शेयर कर दिया है। अब आइए देखते हैं कि क्या ये नोटिस स्किल टेस्ट के लिए कितने कैंडिडेट क्वालिफाई कराए गए हैं। आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि ये है आपका टेक्निकल असिस्टेंट जो कि ग्रुप सी के पोस्ट के लिए था और इन इनका है स्किल टेस्ट के लिए क्वालिफाई हुए हैं कैंडिडेट। यहाँ पे देखिए मेंशन है स्किल टेस्ट के लिए। और आगे देखिए यहाँ पे इनका दे भी रखा है कि कहाँ पर होना है। देखिए JK institute of applied physics and technology, faculty of science, university of Allahabad, Prayagraj, ये एड्रेस दिया हुआ है। मॉर्निंग शिफ्ट में होना है, इसे ध्यान से देख लेंगे आप सभी लोग कि रोल नंबर दिया है कि इतने से इतने तक है आपका, इतने लोग इसमें शामिल होंगे। और जो डेट एंड टाइम को देख लीजिए, अट्ठारह तारीख को होना है, ग्यारह बजे से बारह बजे तक है और रिपोर्टिंग टाइम दस बजे है। मतलब दस बजे पहुंचना है आपको, ग्यारह से बारह तक आपका स्किल टेस्ट होगा। ये जो दिया गया है ये है असिस्ट टेक्निकल असिस्टेंट के लिए। और अब आप नीचे देख पा रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ है technical assistant total category wise एक सीक्वेंस में ही सभी के रिजल्ट आउट किए गए हैं। ये आप सभी लोग यहाँ से अपने फॉर्म नंबर या रोल नंबर जो भी हो उससे कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है स्टेटस क्या है इनका, short listed for skill test. Skill test के लिए इतने कैंडिडेट क्वालिफाई कराए गए हैं। हम देखते हैं कि कितने टोटल दिए हैं। देखिए इनका दो पेज में टोटल दिया गया है पीडीएफ, जो कि 53 कैंडिडेट टोटल है टेक्निकल असिस्टेंट के लिए। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट। देखिए यहाँ पर आपका दिया हुआ है सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट, ये ग्रुप बी की पोस्ट थी। ग्रुप बी पोस्ट के लिए भी स्किल टेस्ट कंडक्ट हो रहा है और ये भी आपका वहीं होना है जहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट का था, JK institute of applied physics and technology, faculty of science, university of Allahabad, Prayagraj. ये रही। और आपकी भी मॉर्निंग शिफ्ट में होगा, लेकिन आपका होगा बीस तारीख को। अट्ठारह को है टेक्निकल असिस्टेंट का, जबकि सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट का जो है बीस मार्च को होना है। ग्यारह से बारह बजे स्टार्ट हो जाएगा और दस बजे आपकी रिपोर्टिंग टाइम है। इनमें कैंडिडेट ज़्यादा है इसलिए दो शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा। इनका इवनिंग शिफ्ट भी है। इवनिंग शिफ्ट में आपका जो है वो भी बीस तारीख को ही है, तीन से चार बजे होगा एग्ज़ाम, लेकिन रिपोर्टिंग टाइम दो बजे है। मतलब जितने भी एग्ज़ाम है सबकी रिपोर्टिंग टाइम एक घंटे पहले है, लेकिन मेन एग्ज़ाम की टाइमिंग आप ध्यान रखेंगे। अगर आप टेक्निकल असिस्टेंट में हैं तो 18 मार्च को आपको एग्ज़ाम देना है, और यदि आप सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट में हैं तो ट्वेंटी मार्च ट्वेंटी मार्च को आपके एग्ज़ाम होने हैं, दो शिफ्टों में होंगे। देखिए, आइए देखते हैं इनके रिजल्ट को। देखिए, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट ये आपकी ग्रुप बी की है और इनके में भी है short listed for test skill test. आप देख सकते हैं, आप सभी लोगों के यहाँ से फॉर्म नंबर, रोल नंबर से आप अपने स्टेटस को चेक कर सकते हैं। इसमें लगभग आपकी तीन पेज में पीडीएफ है, जिसमें हंड्रेड कैंडिडेट हैं जिनको शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। ये सारी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। आइए हम आगे देखते हैं। देखिए, आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये भी आपके ग्रुप सी पोस्ट के लिए है। ये है आपका बोटमैन और ग्राउंडमैन और वाटरमैन, इन तीनों पोस्ट के लिए रिजल्ट आउट किए गए हैं। इस पर भी स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। इनका cricket ground faculty of science university of Allahabad Prayagraj में कराया जाएगा स्किल टेस्ट। आप देख सकते हैं मॉर्निंग शिफ्ट में है, रोल नंबर अपना मैच करा लीजिएगा। ये इनका भी अट्ठारह तारीख को होना है, ग्यारह से एक पीएम पर होगा, ठीक है। और साढ़े दस बजे इनकी रिपोर्टिंग टाइम है, इनकी रिपोर्टिंग टाइम में थोड़ा सा अंतर है, इसको आप लोग ध्यान से देखेंगे। और इवनिंग शिफ्ट भी है, अट्ठारह का ही होना है। ये भी आपका जो है दो से चार बजे तक होगा और डेढ़ बजे जो है आपकी रिपोर्टिंग टाइम दे रखी है। आइए अब यहाँ रिजल्ट को देखते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं सबका सम्मिलित रूप से दिया गया है वहाँ रिजल्ट, चाहे आप बोटमैन में हो, ग्राउंडमैन या वाटरमैन, इसी प्रकार से सभी लोग शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं स्किल टेस्ट के लिए। आप यहाँ से फॉर्म नंबर और रोल नंबर जो भी हो आप मैच करा सकते हैं। कैटेगरी वाइज पूरे रिजल्ट एक साथ ही दे दिए गए हैं, अलग अलग कैटेगरी डिवाइड नहीं है, चाहे वो ओबीसी हो, जनरल हो, पीडब्ल्यूडी, सबके रिजल्ट एक साथ ही दिए गए हैं। और इनमें देख सकते हैं इनमें संख्या ज़्यादा है कैंडिडेट की। आइए हम देखते हैं कंप्लीट आपके कितने हैं। तो आप देख सकते हैं कि दो सौ बाईस टोटल जो है 222 कैंडिडेट हैं जो कि पास कराए गए हैं आगे के स्टेज के लिए, जिसमें आपके स्किल टेस्ट होने हैं। उम्मीद है इसको ये सारी चीज़ें आप सभी को समझ में आ गई होंगी। और इनसे रिलेटेड यदि आपके कोई कमेंट, कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है तो आप तक पहुंचाया जाएगा। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।